नमस्कार दोस्तों, Har din kuch naya में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं श्वेता। republic day पे मैं आप सबके लिए लाई हूं कुछ खास इन्फॉर्मेशन। मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से society में लोगों ने ध्वजारोहण किया। क्या आपको पता है कि राष्ट्रीय ध्वज फहराने के कुछ नियम हैं? अगर आप इन नियमों का पालन नहीं करते हैं तो एक बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। आपको आर्थिक दंड के साथ जेल भी हो सकती है। साल दो हज़ार दो में राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराने के कुछ नियम बनाए गए हैं, जिसे भारतीय ध्वज संहिता के नाम से जाना जाता है। झंडा फहराने के लिए झंडे को किस तरह से मोड़ें और तैयार करें, साथ ही राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराने से पहले की जाने वाली वो संपूर्ण तैयारी मैं आपको दिखाऊंगी। चलिए देखते हैं राष्ट्रीय ध्वज को फहराने से पहले किस प्रकार से तैयारी की जाती है और किन किन नियमों का पालन किया जाता है।
गांधी भंडारमधून ध्वज येतो. हा जो आणलाय ना, तो मोडलं की हे आपलं ध्वज निघणार आणि निघाल्यानंतर परत ही दोरी व अं, ही खाली ओढून व्यवस्थित हे करून इथं असं बांधून घ्यायचं.
तर ती गाठ अडकली वाटतं, मध्ये गाठ पलीकडे गेली, खाली येणार नाही वाटतं.
भारत में छब्बीस जनवरी दो हज़ार बाईस को तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। देश भर में हर्ष और उल्लास के साथ मनाए जाने वाला राष्ट्रीय पर्व republic day पर भारतीयों के मन में अपने वतन के लिए देश और देश प्रेम के जज्बा हिलोरे मारता है। इस खास मौके पर लोग किस तरह से ध्वजारोहण से पहले की तैयारी कर रहे हैं।
भारत माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। भारत माता की जय। भारत माता की जय। जय शिवाजी, जय शिवाजी, जय शिवाजी, जय भवानी, जय शिवाजी, जय भवानी।
republic day पे मेरी ये खास वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस के लिए देखते रहें Har din kuch naya। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन ज़रूर दबाइए जिससे आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय हिंद।